Hello friends, welcome to all of you in my channel जिसका नाम है English with Dehati Madam. और हम आज से अपने English speaking course के शुरुआत करने जा रहे हैं और आज है हमारा day1. तो हम आज से ही, आज की क्लास के बाद से ही आप लोग देखेंगे कि आप english बोलने लग गए हैं। बस आपको थोड़ा सा अपने माइंड को कंसंट्रेट करने की ज़रूरत है और आप देखेंगे कि आप कितने अच्छे से english बोल रहे हैं। तो आज है हमारा first day, English speaking class day 1 है हमारा। आज हम क्या सीखेंगे? आज हम सीखेंगे इंपेरेटिव सेंटेंसेस। इंपेरेटिव सेंटेंसेस हमारे बेसिकली चार प्रकार के होते हैं। इंपेरेटिव सेंटेंसेस हमारे चार प्रकार के होते हैं। फर्स्ट होता है जिसमें हम किसी को ऑर्डर करते हैं, सेकंड होता है जब हम किसी को रिक्वेस्ट करते हैं, थर्ड होता है जब हम किसी को किसी चीज़ के लिए अलाउ करते हैं या फिर परमिट करते हैं, एंड फोर्थ होता है जब हम किसी को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि आपको ऐसे करना चाहिए, आपको वैसे करना चाहिए। ये होते हैं हमारे चार तरह के। और इनको, इन सेंटेंसेस को बनाने के लिए स्ट्रक्चर क्या होता है? वी वन, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, जो भी हमारा ऑब्जेक्ट होता है। अगर हम उसे कहते हैं कि तुम ये काम करो तो हम उसमें लगाते हैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। अगर हमें किसी को कहना है कि आपको ये काम नहीं करना है तो उसके लिए आपको डोंट लगाना होगा प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। अगर आपको कहना है कि ये काम तुम कभी मत करो, इसे करो ही मत, ठीक है, तो वहाँ पे आप डोंट नहीं लगाएंगे, वहाँ पे आपको लगाना है never. Okay, never plus verb की first form plus object. And last, अगर आप किसी को कह रहे हैं कि आपको ये काम जरूर ही करना है, तुम्हें ये करना ही है तो करना ही है, तो वहाँ पे आप लगाते हैं डू, डू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया। तो अब हम इन्हीं, ये जो हमारे चार स्ट्रक्चर हैं, इन्हीं के बेस पर डेली यूज़ के छोटे-छोटे सेंटेंसेस बनाएंगे, ठीक है। और आप देखेंगे कि आपकी english कितनी अच्छी इंप्रूव हो जाएगी डे बाय डे, बस आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। तो अब हम इन्हीं चार स्ट्रक्चर के बेस पे अपने सेंटेंसेस बनाते हैं और आपको दिखाते हैं कि english बोलना कितना आसान है, बस आपको अंदर से प्रैक्टिस करने की इच्छा होनी चाहिए। फ्रेंड्स, अपने पास ये कुछ हिंदी के सेंटेंसेस हैं जो हम डेली यूज़ करते हैं। तो अब हम इन्हीं इंपेरेटिव सेंटेंसेस के स्ट्रक्चर के बेस पर ही इन्हीं को ट्रांसलेट करेंगे और आप देखेंगे कि इन्हीं छोटे-छोटे सेंटेंसेस के बेस पर आप english कैसे बोलना और english बनाना सेंटेंसेस आराम से सीख जाते हैं। तो फर्स्ट सेंटेंस है हमारा, बिस्तर सही करो। आप सभी लोग घर में सुबह जब सो के उठते हैं तो आपकी मम्मा आपको ज़रूर बोलती होंगी कि बेटा बिस्तर सही कर लो, ठीक है। तो ये हम कैसे इसको ट्रांसलेट करेंगे? बिस्तर कोई चीज़ हम जब सही करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं? सेट कर लो, ठीक है। जब हम कहते हैं कि अपने किताबें सही कर लो तो हम english में ही बोलते हैं कि यार अपनी, मैं अपनी किताबें सेट कर रहा हूँ। तो इसी तरह हम बिस्तर को भी बोलते हैं कि मैं बिस्तर सही कर रहा हूँ, या फिर जैसे आपकी मम्मी कहती हैं आपको कि बिस्तर सही करो, तो इसको हम कैसे ट्रांसलेट करेंगे? पहले होती है हमारी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो होती है बिस्तर सही करना की होती है सेट, ठीक है। बिस्तर सही करो, सेट द बेड, सेट द बेड. बिस्तर को क्या बोलते हैं? बेड। और बेड को भी हम बेड ही बोलते हैं, बिस्तर को भी हम बेड ही बोलते हैं। तो ये हमारा हो गया सेट द बेड। आगे सेकंड है गेट अप। आपकी मम्मा सुबह सुबह रोज आपको उठाती होंगी, ठीक है, तो आपकी मम्मा जो आपको उठाती हैं तो कैसे बोलती हैं? सिंपल है, उठना क्या होता है? सुबह उठना होता है, या तो हम बोल सकते हैं वेकअप, जाग जाओ। फिलहाल यहाँ पे उठना है, ठीक है, जब आता है जाग जाओ तो हम वहाँ पे लिखते हैं वेकअप, और यहाँ पे है उठ जाओ तो यहाँ पे हम बोलेंगे get up, get up, get up. Third है स्कूल जाओ। ये भी हम ऑर्डर दे रहे हैं कि स्कूल जाओ। जाने की क्या होती है? वर्ब गो, और गो के साथ हम हमेशा क्या लगाते हैं? To, go to school, go to school. Next है बर्तन धो। अब हम किसी को ऑर्डर दे रहे हैं कि बर्तन धो लो, तुम्हें ये धोना ही धोना है, बर्तन तुम धो, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे डू द डिशेस। बर्तन को हम इकट्ठे होते हैं तो हम उसको बोलते हैं डिशेस। जब हमारी बर्तन जूठे हो जाते हैं उसको हम बोलते हैं डिशेस। ये हमारी बन गई do the dishes, do the dishes. Next है झूठ मत बोलो। अब हम इसमें किसी को कह रहे हैं कि झूठ मत बोलो, इसको आप दो तरह से ले सकते हैं। इसको जैसे कि आप ये कहिए कि हम किसी को सलाह भी दे रहे हैं, एडवाइस भी दे रहे हैं कि झूठ मत बोलो, ठीक है, तो इसको हम बोलेंगे झूठ मत बोलो, इसको हम लिखेंगे, बोलेंगे कि डोंट टेल अ लाई, मत बोलो। डू होता है, अगर नहीं कर रहा है वो काम तो वहाँ पे आ जाएगा डू प्लस नॉट, और इसको हम कॉन्ट्रैक्शन में कैसे लिखते हैं? डोंट, डू नॉट प्लस क्या हो जाता है? Don't, don't tell a lie, झूठ मत बोलो, ठीक है। अगर यहाँ पे यही वर्ड हो कि कभी झूठ मत बोलो, ठीक है, यहाँ पे तो है हमारा कि झूठ मत बोलो, तो हमने बोल दिया कि डोंट टेल अ लाई, ठीक है। अगर हमारा हो यहीं पे कि कभी झूठ मत बोलो, यहाँ पे हमारा एक वर्ड और आ जाए कभी झूठ मत बोलो, तो यहाँ पे हमारा डोंट की जगह क्या आ जाएगा? Never, never, never tell a lie. Never होता है हमारा कभी नहीं, जिस काम को हमें कभी नहीं करना चाहिए उसके लिए हम बोलते हैं never tell a lie. Okay, next है यहाँ मत आओ। अब यहाँ मत आओ, मैं उसको कह रहा हूँ यहाँ मत आ यार, तू जा वहाँ पे, तो हम उसको कैसे बोलेंगे? डोंट कम हियर. ओके, मत आओ मतलब कि हम उसको मना कर रहे हैं, तो हम सिंपल सी है, आना की english क्या होती है? कम।
हमने उसको मना कर दिया, don't come here, don't come here. अगर हम उसे बोलना हो कि यहाँ कभी मत आओ तो हम क्या बोल देंगे? नेवर कम हियर। अगर हमें उसे बोलना हो कि यहाँ आओ तो हम लिखेंगे कम हियर। कितना सिंपल है। और अगर हमें यहाँ पे बोलना हो कि तुम यहाँ आओ, अगर हम उस बात को जोर दे के बोल रहे हैं कि तुम यहाँ आओ, तुम्हें आना ही है तो आना ही है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे डू कम हियर। जहाँ पे कोई चीज़ हम जोर दे के बोलते हैं कि तुम्हें ये काम करना है तो करना है, उसको हम बोलते हैं तुम्हें ये करना है तो डू, डू कम हियर, तुम्हें यहाँ आना है तो आना ही है। आगे है किताब पढ़ो। नेक्स्ट है किताब पढ़ो। अब पढ़ने को हम क्या बोलते हैं, आप सभी को पता है, रीड। स्कूल में टीचर आपको क्या बोलती है? Read your book, read your book. तो यहाँ पे है सिर्फ किताब पढ़ो, तो read book, read book. Simple है ना। देखो हमने इतने सारे सेंटेंसेस बना दिए। आप इसी बेस पर, इसी स्ट्रक्चर को यूज़ करके इतने सारे सेंटेंस बना सकते हैं और आपकी english इतनी अच्छी हो जाएगी, इतनी परफेक्ट हो जाएगी धीरे धीरे, लेवल बाय लेवल। बस आपको इसको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो आप अपने घर में रहते हैं, आप देखते हैं आपका छोटा भाई है, आप उसको बोलते हैं यार मेरे एक गिलास पानी ला दे, ठीक है। आप उसको हिंदी में बोलते हैं, आप उसको हिंदी में बोलने की बजाय उसको english में बोलिए। आप उसको बोल दीजिए यार ओ brother please bring me a glass of water. अगर आप उसको रिक्वेस्ट कर रहे हैं, अगर आप उसको सीधा सीधा बोल रहे हैं कि मुझे एक गिलास पानी ला दो, तो आप उसको बोल दो कि bring me a glass of water. अगर आप अपनी मम्मी कह रहे हैं मम्मी मेरे लिए खाना बना दो, मम्मा कुक फूड फॉर मी, या फिर make food for, make food for me, आप उसको ऐसे बोल सकते हैं। अब आप बाहर जा रहे हैं, ठीक है, अपने फ्रेंड से मिलने जा रहे हैं, और उसको बोलते हो कि यार मैं क्या करूं, तो वो आपको कहता है, आप किसी प्रॉब्लम में हैं, वो आपको कहता है कि आपको नहीं यार ऐसा नहीं करना चाहिए, नेवर डू दिस, तुम्हें ये काम कभी करना ही नहीं चाहिए, ठीक है। तो ऐसे ही सेंटेंसेस को यूज़ करके आप डेली बेस के ऊपर english अपनी स्टार्ट कर सकते हैं। और आपको मेरी आज की क्लास कैसी लगी हो आप ज़रूर बताना, और मेरी video को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। और मुझे आपका सपोर्ट ज़रूर चाहिए, आप मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको मेरी video अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा चैनल को, video को लाइक भी करिएगा। Thank you.